सब्सक्राइब कीजिए MS Jadoun YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, यदि आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट बहुत जल्दी खत्म हो जाता है तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट कभी खत्म नहीं होगा, चाहे आप कितना ही इंटरनेट चलाइए। दोस्तों आपके मोबाइल में इंटरनेट की कभी कमी नहीं आएगी, बस आप इस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा। लेकिन दोस्तों इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में मुझे ये जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, आप कौन से राज्य से हो, जिससे मुझे ये पता चल सके कि मेरी वीडियो को लोग कहां-कहां तक देख रहे हैं, कौन-कौन से राज्य से देख रहे हैं। तो दोस्तों मुझे ये कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि आपको क्या सेटिंग करनी पड़ती है जिससे आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट की कभी भी कोई कमी नहीं आए। दोस्तों कभी भी कमी नहीं आएगी, इंटरनेट की कभी खर्च नहीं होगा, बस आप इस वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि आपको क्या करना होता है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले आपके मोबाइल के अंदर एक सेटिंग का ऐप होगा, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं। तो हमारे मोबाइल के अंदर आप देखेंगे तो एक सेटिंग का ऐप हमको दिखाई देता है, जैसे आप देख सकते हैं ये रहा सेटिंग का ऐप। तो इस पर हमको क्लिक करना है दोस्तों। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप नीचे देखेंगे, नीचे आपको एक अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। दोस्तों अकाउंट्स का ऑप्शन आपको दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के ऐप यहाँ पर दिखाई देंगे और यहाँ पर आपको ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा और नीचे आप देखेंगे किसी के नीचे होता है और किसी के यहाँ पर कोने में ऊपर होता है। तो दोस्तों मेरे नीचे है तो आप यहाँ पर मोर का ऑप्शन देखेंगे, तो इस पर हमको क्लिक करना है। और दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर है ऑटो सिंस डेटा, तो दोस्तों ये यहाँ पर ऑन है, आपको इसको ऑफ कर देना है और दोस्तों यहाँ पर आपको ऑफ कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप इसको ऑफ कर देंगे तो यहाँ पर डेटा है वो बैकअप नहीं होंगे। जितने भी ऐप आप देख रहे हैं इन ऐप के डेटा बैकअप नहीं होंगे दोस्तों। और वो एक्चुअली आपको पता होगा कि बैकअप होता है तो नेट बहुत ज्यादा खाता है दोस्तों, डेली नेट खाता है, एक दिन भी नहीं, डेली के डेली नेट खाता है और जिससे हमारा इंटरनेट बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। दोस्तों आप चाहे तो इसको वापस से ऑन भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों अब मैं आपको एक ट्रिक और बता देता हूं, दूसरी ट्रिक। दोस्तों वो ट्रिक भी बहुत शानदार है, आप उसको फॉलो कीजिएगा। दोस्तों आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है और दोस्तों प्ले स्टोर पर जाकर के आपको किसी भी तरीके का कोई ऐप install नहीं करना है। दोस्तों बिना ऐप install किए बता रहा हूं, आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको अ, सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा होगा। आप देख सकते हैं सेटिंग्स का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर ऑटो अपडेट ऐप से लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, इस पर हमको क्लिक करना है। और दोस्तों आपके मोबाइल में यहाँ पर इस पर क्लिक होगा ओवर एनी नेटवर्क, इस तरीके से होगा। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर डोंट ऑटो अपडेट एप्स इस पर आपको क्लिक करना है।
या फिर आप यहाँ पर ओवर वाईफाई ओनली पर भी क्लिक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पर डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर आपको डन कर देना है। इससे दोस्तों आपके मोबाइल में जैसे कि आप मान लो 30-40 ऐप है आपके मोबाइल के अंदर, लेकिन दोस्तों आप देखेंगे तो तीन चार ऐप, कम से कम तीन चार ऐप का अपडेट डेली आता है। आप देखना, आप कभी चेक करके देख लेना, तीन चार ऐप का अपडेट आपके मोबाइल के अंदर डेली आएगा। और दोस्तों यदि वो ऑटो अपडेट रहेगा तो यदि वो 50-50 एमबी के भी होंगे तो दोस्तों 300 एमबी तो वो ऐसे ही खा जाएंगे छह ऐप। तो आप यहाँ पर इसको डोंट ऑटो अपडेट पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे वो अपडेट नहीं होंगे। और दोस्तों आपको उन्हीं ऐप को अपडेट करना है जिनकी आपको जरूरत है। तो इस तरीके से नेट बहुत सारा बच जाएगा दोस्तों, और आप उसको जनरली यूज भी कर सकते हैं और वो कभी खत्म भी नहीं होगा पूरे दिन में। तो इस तरीके से आप डेली का बहुत सारा नेट बचा सकते हैं।